हेलो फ्रेंड्स, Madhu's Kitchen में आपका स्वागत है। अगर आपको मीठा खाना पसंद हो तो यह रेसिपी आपके लिए ही है। गेहूँ के आटे से बना हुआ है, बहुत ही टेस्टी लगता है, बच्चों को भी पसंद आता है। आप टिफ़िन में बना सकते हैं, नाश्ते में दे सकते हैं, सफ़र में ले जा सकते हैं। दादी नानी के ज़माने में तो ये खूब बनता था, लेकिन आजकल हम इसे भूलते जा रहे हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया है, इसमें आधा कप चीनी और थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है। इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके एक बैटर बनाएँगे। ध्यान ये रहे, यह बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। इस बैटर को बनाने में मैंने तीन कप दूध का इस्तेमाल किया है। दस मिनट के लिए ढककर मैंने छोड़ दिया था। दस मिनट में ये बैटर अच्छी तरह से सेट हो गया है। चलिए अब इसे बनाते हैं। इसे बनाते समय तवा हल्का सा गर्म होना चाहिए, इसलिए गैस का फ्लेम मीडियम लो पर रख करके बनाएँ। इसे मैंने थोड़ी देर के लिए ढक दिया है। जब इसका कलर ऊपर से चेंज हो जाए, हल्का सा तेल लगा दें। इसके बाद इसे पलट लें। दोनों तरफ से इसे पलट पलट करके सेक लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये हमारा आटे का मीठा चीला बनके तैयार है। तो मुझे उम्मीद है आप सबको हमारी रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।